Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान सिंगल कलर का पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। कार्डिगन, कोटी, जैकेट, gents half sweater, full sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट। इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने इलेवेंथ के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस एट फंदे एक्स्ट्रा डालने। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर बना के यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो। धागा अपनी साइड रखेंगे जाली डालने के लिए। और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुने, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए ये दो का एक किया, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने पांच फंदों में पैटर्न डालना है, तो देखिए एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। तो देखिए ये पांच फंदों में हमारा यहाँ पे पैटर्न आ जाएगा। तो अब देखिए एक्स्ट्रा फंदा छोड़ने के बाद देखिए जो नेक्स्ट फंदा आ जाता है यहाँ से लेके और यहाँ तक ये हमारे ग्यारह फंदे। यही प्रोसेस हमारा आगे ग्यारह फंदों में रिपीट होगा। हमारे प्रोजेक्ट में जितने फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस फर्स्ट रो में रिपीट करना है। और फिर लास्ट में देखिए धागा अपनी साइड करेंगे और लास्ट में देखिए यहाँ पे दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, ये देखिए दो का एक कर लेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे सीधे आएंगे, ये फ्रंट साइड से उल्टे आए हैं तो बैक साइड से सीधे आएंगे, दो फंदे सीधे, फिर देखिए धागा अपनी साइड करेंगे और यहाँ पे धागे को देखिए जाली डालने के लिए सिलाई पे हमने लपेट लेना है। ये धागे को सिलाई में लपेटा और नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए दो का एक कर दिया। ये देखिए फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, दो फंदे सीधे आ गए, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर देखिए जाली डालने के लिए यहाँ पे सिलाई में धागा लपेटेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो, थर्ड रो को भी हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड रहेगा जाली डालने के लिए, और नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए दो का एक किया, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। फिर देखिए नेक्स्ट पांच फंदों में पैटर्न आएगा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुन लेने, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो को भी हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है।
तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। सिक्स रो को भी हमने सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है बैक साइड से। ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और नेक्स्ट हमने दो का एक कर लेना है। ये दो का एक किया, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट जो पांच फंदे हैं इनको हम ट्विस्ट कर लेंगे। तो देखिए जो पांचवें नंबर का फंदा है उसको पहले ला जाएंगे और पहले नंबर का फंदा सबसे पीछे ले जाएंगे। तो देखिए ऐसे बैक साइड की तरफ से देखिए इन सेंटर के तीन फंदों को ऐसे उठा लेंगे। अब देखिए आगे का और पीछे का फंदा ऐसे स्लिप कर लेंगे। फिर देखिए आगे वाला फंदा हमने फ्रंट साइड की तरफ से देखिए लेफ्ट नीडल में उठाना है। फिर इन फंदों को भी देखिए ऐसे जो राइट नीडल में है तीनों फंदों को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर लेंगे। फिर देखिए ये जो पांचवें नंबर का फंदा स्लिप है इसको हम ऐसे आगे की साइड से इसको देखिए ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे और इसको भी लेफ्ट नीडल में ऐसे शिफ्ट कर लेंगे। अब देखिए जो फंदे सीधे हैं उनको सीधा बुनेंगे और जो फंदे उल्टे हैं उनको उल्टा बुनेंगे। तो देखिए पहला फंदा सीधा आ जाएगा, धागा अपनी साइड, सेकंड नंबर का फंदा उल्टा, थर्ड नंबर का फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, फोर्थ नंबर का फंदा उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे, फिफ्थ नंबर का फंदा सीधा आ जाएगा। ये देखिए ये हमारे यहाँ पे पांचों फंदे ट्विस्ट हो गए, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड। नेक्स्ट हमने दो का एक कर लेना है। ये दो का एक किया, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो, एट्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। जो फंदे सीधे होंगे उनको हम सीधा बुनेंगे और जो फंदे उल्टे होंगे उनको हम उल्टा बुनेंगे। अब देखिए दो फंदे सीधे बुने, फिर यहाँ पे एक जाली डालेंगे और ये दो का एक कर लेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। ये पांच फंदों में देखिए पैटर्न आ गया। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, यहाँ पे देखिए सिलाई पे धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए, दो का एक करेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। पूरे पैटर्न में बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट होगा। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो, अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। बैक साइड से जो टेंथ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.